राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ एक बिल्कुल नई रेसिपी, parwal ke kofte बनाएंगे, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है। और यकीन है हमें आपने कभी ट्राई नहीं किया होगा। अगर ट्राई किए हैं तो आपको पता ही होगा कितना ज़्यादा टेस्टी बनता है। अगर आप ट्राई नहीं किए हैं ना तो एक बार आपको ज़रूर ट्राई करना है, बार-बार बनाने का मन करेगा, इतना ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होगा ये। तो चलिए ना जल्दी से रेसिपी देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम परवल ले लिए हैं और इसे छील के साफ़ कर लेंगे। तो इसके ऊपर ना एक पतला सा स्किन होता है, उसे हम हटाएंगे। आलू की तरह इसे नहीं छीलेंगे। तो चाकू से हल्के हाथ से आप इसे रब करेंगे ना तो वो पतला वाला स्किन निकल जाएगा। और पूरे परवल को छील के धो के आपको ले लेना है। यहाँ पे पूरे परवल को छील के धो के ले लिए हैं हम। अब इसे हम करेंगे कद्दूकस। जैसे बाकी सब्जियों को भी kofte बनाने के लिए घिसते हैं ना, वैसे ही इसे भी आपको घिस लेना है। तो बहुत ज़्यादा महीन वाला या बहुत ज़्यादा मोटा वाला कद्दूकस नहीं लीजिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत आसानी से ये परवल ना घिसा जाता है। अगर कोई परवल में आपको लग रहा है कि बीज पका हुआ है तो आप उसे हटा दीजिएगा। यहाँ पे पूरे परवल को हम घिस के ले लिए हैं। अब ना इसमें बहुत सारा पानी रहता है तो पानी को निचोड़ के आपको हटा देना है। अगर आप पानी निचोड़ के नहीं हटाएंगे ना तो इसमें बेसन ज़्यादा हमें मिलाना पड़ेगा, तो पानी निचोड़ के हटा दीजिएगा। इसमें हरी मिर्ची और एक मीडियम साइज के प्याज को महीन चॉप करके डाल दिए हैं। धनिया का पत्ता ज़रूर डालिएगा अगर आपको पसंद है तो। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच ही मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार। और यहाँ पे ना दो चम्मच बेसन रखेंगे। दो चम्मच बेसन रख के इसे अच्छे से मिक्स कीजिए। अगर ज़रूरत लगे तो और बेसन डालिएगा, लेकिन पहले ही ज़्यादा बेसन नहीं डाल दीजिएगा, नहीं तो एकदम से बेसन बेसन हो जाएगा। और पानी बिल्कुल नहीं डालना है। देख सकते हैं बिना पानी का और दो चम्मच बेसन में ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम बॉल बना लेंगे kofte के। तो बड़ा छोटा जैसा भी आप बॉल बनाना चाहते हैं ना बना लीजिएगा। अगर परवल में से पानी निचोड़ के नहीं निकालेंगे ना तो आपको ज़्यादा बेसन डालना पड़ेगा, इसलिए पानी निचोड़ के ज़रूर हटा दीजिएगा। यहाँ पे पूरे बॉल तैयार है। अब हम इसे छान लेंगे, फ्राई कर लेंगे मतलब। तो एक बार में ही सारे बॉल रख दीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। अगर ज़्यादा kofte बना रहे हैं तो आप दो तीन बार करके भी फ्राई कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे तो सारे बॉल एक ही बार में आ गए हैं। तो मीडियम आंच पे इसे हम फ्राई कर लेंगे तब तक जब तक इसके ऊपर एक अच्छा सा कलर ना आ जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सुंदर कलर आ गया है, मतलब ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और अब बनाएंगे इसके लिए एक मस्त वाली ग्रेवी। तो इसके लिए आपको कढ़ाई में डालना है तेल, क्योंकि हम यहाँ पे दूसरा कढ़ाई ले लिए हैं। दो बड़ी चम्मच, हमारे यहाँ इसे करछुल कहते हैं, तो दो करछुल हम यहाँ पे तेल ले लिए हैं, वही तेल जिसमें अभी kofte फ्राई किए थे। और खड़ा गरम मसाला कुछ डाल देंगे, जो भी आपके पास है डाल दीजिए। सूखी हुई मिर्ची, दालचीनी, जीरा, तेज पत्ता और इसे भून लीजिए थोड़ी देर के लिए। उसके बाद इसमें डाल दीजिए प्याज। एक बड़े साइज़ के प्याज को महीन चॉप करके प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो जाए तब तक आप इसे भून लीजिएगा। उसके बाद इसमें डालेंगे सूखे मसाले। गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर दीजिए। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और कुछ सेकंड के लिए इसे भून लीजिए। अब इसमें हम डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर, हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़े से लहसुन की कलियाँ सबको पीस लिए हैं। तो ये पेस्ट डाल देंगे और अब हम मसाले को भूनेंगे तब तक जब तक मसाले से तेल अलग ना हो जाए। और यहाँ पे भी हम नमक रख देंगे स्वाद के अनुसार। तो नमक ध्यान से रखिएगा क्योंकि नमक पहले भी हम kofte में रखे हुए हैं। नमक रखने के बाद मसाले को अच्छे से आपको भून लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाले से तेल अलग हो गया है तो थोड़ा सा कसूरी मेथी क्रश करके डाल दिए हैं, इसे मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें डाल देंगे पानी। तो जैसा भी आप ग्रेवी रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी डाल दीजिए। तो हम यहाँ पे एक गिलास पानी डाले हैं, अच्छे से मिक्स करेंगे, कवर करके इसे हम पका लेंगे थोड़ी देर, या तब तक पका लीजिए जब तक ग्रेवी में अच्छे से उबाल ना आ जाए। तो कवर करके हम यहाँ पे पकाए हैं और ग्रेवी हमारी पूरी तरह से तैयार है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से इसमें उबाल आ चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे सारे kofte. आप इस kofte के बॉल को चटनी सॉस के साथ ऐसे भी खाएंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। पर हम यहाँ पे सारे बॉल को सब्जी में डाल दिए हैं, सॉरी ग्रेवी में डाल दिए हैं। गरम मसाला और धनिया का पत्ता भी यहीं पे ऐड कर देंगे। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और फिर कवर करके दो तीन मिनट इसे पका लेंगे। ज़्यादा देर नहीं पकाइएगा, नहीं तो ये बॉल ना इतने सॉफ्ट है कि खुल जाएंगे ग्रेवी में। तो करीब दो तीन मिनट ढक के हम पकाए हैं। दो तीन मिनट बाद आप देख सकते हैं सब्जी थोड़ी और गाढ़ी हो गई है। तो बस अब तैयार है। ग्रेवी ना ठंडा होने के बाद और गाढ़ी हो जाएगी, तो उसी हिसाब से आप पानी डालिएगा। यहाँ पे गैस बंद कर देंगे, कवर करके इसे हम थोड़ी देर छोड़ देंगे। थोड़ा सा ये ठंडा हो जाएगा ना तब हम इसे करेंगे सर्व। यहाँ पे थोड़ी देर बाद सब्जी आपकी कुछ ऐसी दिखेगी। बहुत ज़्यादा टेस्टी parwal ke kofte curry बनके तैयार है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और जिनको परवल बिल्कुल पसंद नहीं है उन्हें ये सब्ज़ी एक बार बना के ज़रूर खिलाइएगा। यकीन है हमें आपको और उनको ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो बनाइएगा, बताइएगा ज़रूर कैसा लगा रेसिपी। रेसिपी अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का बटन प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और ऐसी ही अच्छी सी रेसिपी के साथ।